नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। मैं रंजीत पांडे आप सभी के लिए 50 GK के क्वेश्चंस का टेस्ट सेट पेपर इस वीडियो में लेकर आया हूं। ये क्वेश्चन सेट पेपर हर EXAM के लिए इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी EXAM की तैयारी कर रहे हैं, आप ये क्वेश्चन सॉल्व करके अपनी तैयारी को चेक कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। झेलम नदी के किनारे प्रसिद्ध वितस्तता का युद्ध किन किन शासकों के बीच में हुआ था? तो पुरु एवं सिकंदर के मध्य में ये वितस्तता का युद्ध हुआ था। महरौली का स्तंभ लेख किस शासक से संबंधित है? तो महरौली का स्तंभ लेख चंद्रगुप्त द्वितीय से संबंधित है। गुप्त काल के किस शासक को कविराज कहा जाता है? तो गुप्त काल के शासक समुद्रगुप्त को कविराज कहा गया है। चंद्रगुप्त द्वितीय ने कब विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी? तो शकों का उन्मूलन करने के बाद चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। गुप्तकालीन सोने की मुद्रा को क्या कहते थे? तो गुप्तकालीन सोने की मुद्रा दीनार कहलाती थी। ऋग्वैदिक काल में विनिमयन के माध्यम के रूप में किसका प्रयोग किया जाता था? तो गाय का प्रयोग किया जाता था। ऋग्वेद में उल्लेखित करीब 25 नदियों में से सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी कौन सी थी? तो सरस्वती नदी सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी थी। ऋग्वेद के दसवें मंडल में किसका उल्लेख पहली बार मिलता है? तो शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो श्रेष्ठ या कुलीन आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है। बोध गया में स्थित वह बोधि वृक्ष जिसके नीचे बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, किस शासक द्वारा कटवा दिया गया? तो गौड़ राजा शशांक के द्वारा कटवा दिया गया। आर्यों के मूल निवास स्थान के बारे में सर्वाधिक मान्य मत कौन सा है? तो मध्य एशिया के बैक्ट्रिया में इनका मूल निवास माना जाता है। भागवत धर्म का प्रधान किस ग्रंथ में कहा जाता है? तो भागवत धर्म का प्रधान श्रीमद् भगवत गीता को कहते हैं। जैन धर्म के विषय में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो वर्ण व्यवस्था की निंदा जैन धर्म में की गई है, यह सत्य नहीं है। बाल गंगाधर तिलक को आधुनिक भारत का निर्माता किसने कहा था? तो महात्मा गांधी जी ने बाल गंगाधर तिलक को आधुनिक भारत का निर्माता कहा था। सुभाष चंद्र बोस से पूर्व आज़ाद हिंद फौज का कमांडर कौन था? तो कैप्टन मोहन सिंह सुभाष चंद्र बोस से पहले आज़ाद हिंद फौज के कमांडर थे। हैदराबाद नगर की स्थापना किसने की थी? तो मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने हैदराबाद नगर की स्थापना की थी। जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों में महावीर स्वामी ने पांचवें व्रत के रूप में क्या जोड़ा? तो पांचवें व्रत के रूप में ब्रह्मचर्य को जोड़ा। ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा क्या थी? तो संस्कृत भाषा थी ऋग्वैदिक आर्यों की। ऋग्वैदिक काल में समाज का स्वरूप किस प्रकार का था? तो पितृसत्तात्मक समाज का स्वरूप था ऋग्वैदिक काल में। बुद्ध को किस नदी के तट पर ज्ञान प्राप्त हुई? तो निरंजना नदी के तट पर ज्ञान की प्राप्ति हुई। आना सिक्के का प्रचलन किस मुगल सम्राट ने करवाया था? तो जहांगीर ने करवाया था। वैष्णव मत किन शासकों के संरक्षण में अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंचा? तो गुप्त शासकों के संरक्षण में अपने चरमोत्कर्ष पर वैष्णव मत पहुंचा। जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर हुए? तो 24 तीर्थंकर हुए। निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह ने राजा राममोहन राय को दूत बनाकर लंदन भेजा था? तो अकबर द्वितीय ने लंदन भेजा था। वैज्ञानिक समाज की स्थापना किसने की थी? तो वैज्ञानिक समाज की स्थापना सर सैयद अहमद खान ने की थी। आर्य समाज आर्य भारत में बाहर से आए, वे सर्व प्रथम किस स्थान पर बसे थे? तो पंजाब में आकर बसे थे।
सातवाहन शासकों की राजकीय भाषा क्या थी? तो प्राकृत भाषा सातवाहन शासकों की राजकीय भाषा थी। किस कुषाण शासक ने सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं जारी की? तो कड़ग फाइसिस द्वितीय कुषाण शासक ने सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं जारी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वंश के शासकों ने क्षत्र प्रणाली का प्रयोग किया? तो कुषाण वंश के शासकों ने क्षत्र प्रणाली का प्रयोग किया। किस वंश के शासकों ने क्षत्र प्रणाली का प्रयोग किया? तो कुषाण वंश सही उत्तर हो जाएगा। प्राचीन भारत में सर्वप्रथम किस वंश के शासकों ने द्वैध शासन प्रणाली की शुरुआत की? तो कुषाण वंश के शासकों ने द्वैध शासन की प्रणाली की शुरुआत की। सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां थीं, इसका उल्लेख किस वेद में मिलता है? तो अथर्ववेद में मिलता है। ब्राह्मण ग्रंथों में सर्वाधिक प्राचीन कौन सा है? तो शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ सबसे प्राचीन ग्रंथ है। निम्न में से कौन सी स्मृति प्राचीनतम स्मृति है? तो मनु स्मृति सही उत्तर हो जाएगा। हर्षवर्धन प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद कहाँ सम्मेलन आयोजित करता था? तो प्रयाग में सम्मेलन आयोजित करता था। कदम्ब राज्य के संस्थापक मयूर दर्शन ने किसे अपनी राजधानी बनाया? तो कदम्ब राज्य के संस्थापक मयूर दर्शन ने वैजयंती या बनवासी को अपनी राजधानी बनाया। भारतीय इतिहास में सुरकोटदा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो घोड़े की हड्डियों के अवशेष मिलने के लिए सुरकोटदा जाना जाता है। भारत में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो मेहरगढ़ से भारत में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य मिलता है। अमरकोश में कुल कितने प्रकार की भूमि का वर्णन मिलता है? तो बारह प्रकार की भूमि का वर्णन मिलता है। भारतीय मजदूरों के असंतोष की अभिव्यक्ति सर्वप्रथम कहाँ के मजदूरों की हड़ताल के रूप में देखने को मिलती है? तो भारतीय मजदूरों के असंतोष की अभिव्यक्ति सर्वप्रथम नागपुर के मजदूरों की हड़ताल के रूप में देखने को मिलती है। मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत निम्न में से कौन सी है? तो अन्नागार मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत है। मुगल काल में निम्नलिखित बंदरगाहों में से किसको बाबुल मक्का या मक्का द्वार कहा जाता था? तो मुगल काल में बंदरगाहों में से सूरत के बंदरगाह को बाबुल मक्का के नाम से जाना जाता था। दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनवाया गया था? तो दिल्ली का पुराना किला शेरशाह सूरी के द्वारा बनवाया गया था। अमरकोट के राजा वीर साल के महल में किस मुगल बादशाह का जन्म हुआ? तो अमरकोट के राजा वीर साल के महल में अकबर का जन्म हुआ था। मुगल दरबार में पर्दा शासन के लिए जिम्मेदार अत का खेल या हरम दल की सर्वप्रमुख सदस्य कौन थी? तो मुगल काल, मुगल दरबार में पर्दा शासन के लिए जिम्मेदार अत का खेल या हरम दल की सर्वप्रमुख सदस्य महम अनगा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न इतिहासकारों में से किसने अकबर को इस्लाम धर्म का शत्रु कहा? तो बदायूनी ने अकबर को इस्लाम धर्म का शत्रु कहा। गुप्तकाल का सर्वप्रमुख गणितज्ञ एवं खगोलविद निम्न में से कौन सा था? तो आर्यभट्ट गुप्तकाल का सर्वाधिक सर्वाधिक प्रमुख गणितज्ञ और खगोलविद थे, खगोलज्ञ थे। अपने शासन में पश्चिमी प्रक्रियाओं को अपनाने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? तो टीपू सुल्तान अपने प्रशासन में पश्चिमी प्रक्रियाओं को अपनाने वाला पहला भारतीय शासक था।
चंदेलों की राजधानी कहाँ पर स्थित थी? तो खजुराहो में चंदेलों की राजधानी स्थित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने तुर्कान ए चिहालगानी की स्थापना की थी? तो दिल्ली शासन, दिल्ली सल्तनत के सुल्तान इल्तुतमिश ने इल्तुतमिश ने तुर्कान ए चिहालगनी की स्थापना की थी। दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान कौन था जिसने सैनिकों को नगद वेतन देना आरंभ किया था? तो दिल्ली सुल्तान का, दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी था जिसने सैनिकों को नगद वेतन देना आरंभ किया था। तो दोस्तों ये थे 50 gk के क्वेश्चंस। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर इससे पहले वाले वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में हमने ऐड कर दी है वीडियो, आप प्लेलिस्ट पर क्लिक करके इससे पहले वाले वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बहुत बहुत धन्यवाद।